चलो उनका प्रोग्राम तो अच्छा हो गया पर मैं बहुत थक गई हूँ सच्छे कोई बात नी घर जाके आराम कर लेना अब आराम करना तुम मेरे थोड़े हाथ पैर दबा देना ठीक है जी अच्छा मेरे पैर दबाने से तो गई दबवाएगी मुझसे ऐसा करना अब जाके एक बहत्रीन सी अंडे की आमलेट बनाना ठीक है अब आज़ बढ़ाएगा दिन का काम है अब आज़ बढ़ाएगा पारी है सरगार जी अरे तितना भारी है ये अठाट जिल्दी उठाट जिल्दी उठाट ब्लाप किष्ट की ल्मालेट जिल्दी आज़िएगाएगा जल्दी उठाक आट-घ्र STEP-पर, कषैण द्धेर, कषैण일 आज ज्दी गाताट दिल्र स्यान गरिवाएगल है मजी आगें मजे आरें एधर से रенты सिलेंडर चुरा लिया हें दरवाजा कैसा खुल गया यह तो बढ़ेगर के गई थी अच्छा हें यहां तो कुछ भी ना छोड़ा सब समाल ले गई है अल्ला, अल्ट की ठेम गी यह अरे तबा चीम्टा भी ले गई हाई अल्ला, मैं लुटी गई, बरवाद हो गई अरे मेरा तो कोई लहांगे का संतूभ भी ले गया ओपे तूने यह ताला कोनी लगा था, मुझे यह बता दे तालो लगाने भूलगी मैं जम्रियल्दी में कुण्डी लगा गई को यारा ज्यादा हमारे टे की ट्रे भी लेगे जो मैं कल लेग आई थी मेरा आमलेट को मन कर रहा था इसलिए सोचा था घर जाके आमलेट बनवा के खाऊंगा खिलवा दिये तुम्हें आमलेट की पढ़ अब सबर कर रिपोर्ट करेंगे चल थाने में अब रुख जाए पुंडी तब अब रुख जाए पुंडी तब अब अब रुख जाए पुंडी तबंड कर दूँ बाहर से कुंडी बंध होते होते चोरी हो गई अम्मी पुख में आम्मी आम्मी पेटा चाहे दे दो आज चाहे मिलेगी या नहीं अरे बेटा अब तो नोकर भी रख लिया अब भी तुम मुझसे चाई मांग रही है अरे हां कहां है उसे बुलाओ तो सही ठीक है अभी बुलाती हूँ शेक चिली अरे ओ शेक चिली अम्मी तुम्हे पता तो ही वा ठंडा अदमी है तुम ऐसे उसे आराम-णाम से आवाज मारोगी तो आराम-णाम से याएगा जोड़ सा बुलाओ शेक चिल्ली, अरे ओ शेक चिल्ली, अरे कहां मर गया, सुन भी नहीं रहा हाँ मालकिन, बोलो क्या काम है काम के बच्चे एक घंटे से चिला रही हूँ, बोल भी नहीं रहा, कहां मर गया था क्या मालकिन मैं समझा नहीं अए हाए मुर्ख कहीं के अम्मी पोच रही थी तू क्या कर रहा था माल कि मैं ज़ाडू लगा रहा था तुमने इतो बोला था तुम्हारी गंदगी साप कर रहा था अरे वाँ देखा अम्मी ये कितने समझदार हो गया है ठीक है ठीक है और सुन हमारे यहां महमान आने वाले है उनकी खातिरदारी करनी है अच्छी तरह से ये खातिरदारी क्या होता है मैं समझा नहीं मालिकिन तू तो बिल्कुल बुद्धु है, तेरा नाम शेक चिल्ली नहीं, बुद्धु होना चाहिए तक बुद्धु चिल्ली अरे बुद्धु, जब महमान आये, उन्हें ठंडा शर्बत पिलाना, दुआ सलाम करना, उसे खातिरदारी कहते हैं, चल अपना काम कर ले मेरा तो कोई काम नहीं है मालकिन, जो बोलोगे वो ही कर लूँगा अब समझ गया, बुद्धु जी जाओ, और जो काम बताया वो कर ले ना हाँ मालकिन अच्छे से समझ गया, खूब खातिरदारी करूँगा, ठंडा सर्वत पिलाऊंगा, सलाम भी करूँगा, खूब खातिरदारी करूँगा जाओ तो मैं जा अम्मी हाँ बेटा वैसे ये तो ठीक है, कि ये समझाने से समझ तो जाता है अरी, लेकिन है तो बुद्धु का बुद्धुई सही क्या रही हो अम्मी तुम, तुम ऐसा करो अम्मी, इसका नामी बुद्धु रख लो, शेक को छोड़ो अम्मी, चाय तो पिलाईनी अभी तक अरी, चल मैं ही बना देती हूँ हाँ, पर तेरे मामू आने वाले हैं, तब ही पिले ना मामू पतानी कब आएंगे, चाय मुझे अब चाहिए अरी, जादा देर ने लगाएंगे, आते ही होंगे वो ठीक है बना दूँगा, अब सर्बत बना दूँगा, बन सर्बत बना दूँगा, पानी बन लेता हूँ पहना सर्बत बना दूँगा, ठंडा, मुझे तर खातरदारी करनी है मैं सर्बत बनाता हूँ, ठंडा सर्बत बना दूँगा, अविदा मेठा ने हुआ, सर्बत ने बना दूँगा, और डालता हूँ अवे, एक बार और देखता हूँ, अविदा मेठा ने हुआ, सर्बत मीठा बना दूँगा, पूरी डाल देता हूँ घुल जा, ओवे, जर्बत तो बन गया मीठा, ठंडा और कर दूँगा, तरदारी करनी है, दूद लाता हूँ तो भाईजन, आपकी लगती क्या है? हाँ, बस ऐसा ही है, मेरी बहन है, अब आपने रहा पर चलना है, अब आपने रहा पर चलना है, मामू अदाप, आदा बिठा अदाप, और ठीको, कहा जा रहा थे, बस यहीं तक जा रहा था, हाँ, ठीके जाओ सर्वत बन गया, खातरदारी करूँगा, अवे मालकिन कह रही थी, जो आए, ठंडा सर्वत करना, ठंडा करता हूँ, सर्वत को हो जा ठंडा, सर्वत ठंडा, सर्वत ठंडा हो जारे ओ वे ठंडा होने लगा, सर्वत ठंडा, और ठंडा करता हूँ, आओ जी आओ चला जी अम्मी हां बिटा अभी आए नहीं मामू हां पता नहीं बिटा कै तो रही थे कि 10-15 मिंट में आ जाओंगा मैं पता नहीं क्यों नहीं आए लो आ गई आ तो गई वालको मस्रा आ बैठ जाओ आज़ा बैठ जाओ और ठीक है जमिला हां भाइजान हो ठीक हो अब ठीक हो अच्छ बुद्धु जी ओ बुद्धु चिल्ली मेहमान आएं बुद्धु चिल्ली और भाइजान आन्ये में कोई तकलीप तो नहीं आजी प्रशानी तो कुछ नियुए मुझे तो जलालु दीने पैसे दे के बेजा था अच्छ अच्छ मैने घर देखा नहीं इसलिए आमीन भाई को साथ लिया या अच्छ ये लो जमीला हां भाईजान गर्मी बहुत हो रही है गर्मी का भी लाज है भाईजान अरे बुद्धु शर्वत ले का अरे बुद्धु चिल्ली चुझे सुनाई नहीं दे रहा हमी बुला रही है अरे शर्वत लिया मामु ने भी हमें धीला नो कर ला के दिया बेटा जैसा मिल गया मैं तो ले आया दीला कहीं का अरे ये क्या कर रहे ये जी हमारा नो कर रहे शर्वत लाया है सर्वत ठंडा हो रहा है मालकी ने कहाता खातरदारी मैं सर्वत ठंडा पिलाना चाहिए अरे ये तो बहुत बड़ा पागल है मामु ये कैसे समझ गया ये बुद्धु है अरे ये तो पागल है कैसा नो कर रखा है ला सर्वत दे अबे ये तो बहुत करम है आपने ठंडा होने नहीं दिया मेरा क्या गजूर है मैंने बंद कर दिया ठंडा करना ऐसे पंखा करने से ठंडा होता है क्या अबे ठंडा कैसे होवेगा बताओ जी अरे ठंडे पाणी से सर्वत बनाएगा जबी तो ठंडा होएगा जी समझ गया मगर पानी ठंडा कैसे होवेगा ये तो बताओ जी तुम तो बुद्धु नहीं हो अरे तुमारा नोकर कितना बत्त मीज है जबान लड़ाते है इसे तो दुवा सलाम करना भी नहाता अज ये दुवा सलाम क्या होता कहां पे रहता अब तुझे ये भी समझाना पड़ेगा ये किसी को पहली बार मिलते है तो दुवा सलाम करते है अब ये भी समझाना ही पड़ेगा बिल्कुत बेज़ती करवादी ये तो हमारे अपने मामू हैं कोई और होता तो अब ता भग्या होता मगर जी सलाम होता कैसे है आज के बाद जो भी मिलेगा उसे ही सलाम करूँगा मगर करना कैसे है अब ये भी बताना पड़ेगा कैसे सलाम करते हैं ऐसे सलाम करते हैं असलाम अलेकुम ठीक है जी मुझसे तो जित्ता बोलोगे उत्ता ही कलूँगा जी अब तो इन्होंने समझा दिया कैसे सलाम करते हैं ठीक है जी मैं आपको सलाम करता हूँ असलाम आलेकुम यह तो बहुत पागल है चलो यामीन चलते हैं चल बागी यहां से बैसों के लिए चारा ले किया रहेगा बुद्दू का बुद्दू ही गदा कही का ठीक है जिदे दुबारे सलाम करूँ रहने दे तेरी सलाम को चल यहां से चल जा मैं माफ कर दो जी यह तो ऐसा ही बुद्धू है मामू आप हमारे मामू हो यह भी मेरे मामू जैसे है मैं खाना लाती हूं आपके लिए यह मेरी भान जी है कोई अच्छा सा लड़का मिले इसके लिए तो कोई रिष्टा बताना पहले इस नोकर को बगाओ फिर रिष्टा लागे दूंगा में चलो कोई बाद नी होता है चलो यामीन चलो अच्छा मैं